हेलो दोस्तों, रेसिपी चाहे जो भी हो, चिकन ब्रेस्ट को आपने कैसे सॉफ्ट और जूसी पकाना है, इसके लिए ये स्पेशल वीडियो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। चिकन की ब्राइनिंग आपने कैसे करनी है, जिसकी वजह से चिकन आपकी सॉफ्ट जूसी बन के तैयार होगी, इसकी स्मेल ख़त्म होगी और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर चिकन का एक पीस मैंने बाज़ार से लाके ऐसे ही रखा हुआ है, इसको आपने धोना नहीं है। ये 200 ग्राम का चिकन पीस है, तो इसके हिसाब से ये मीडियम साइज़ का एक नींबू ले लेंगे। इसको ऐसे स्लाइसेस में मैं कट कर लूँगी। सबसे पहले चिकन के ऊपर डालते हैं एक चम्मच नमक और इसके बाद नींबू का रस। चिकन के दोनों साइड पे आपने नमक और नींबू को अच्छे से लगाना है और इसके बाद आपने इसके अंदर डालना है पानी। चिकन पानी में अच्छे से डूबने तक हमने इसके अंदर पानी डाल लेना है और इसको आपने ऐसे ही ढक के छोड़ना है आधे घंटे के लिए। तो यहाँ पे 30 मिनट हो चुके हैं। चिकन को एक बार चेक करेंगे। 30 मिनट के बाद आपने चिकन को अच्छे से क्लीन कर लेना है। नींबू के साथ इसको आपने अच्छे से एक बार रगड़ना है ताकि इसके ऊपर की सारी गंदगी हट जाए, इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। और अगर आप इसे बोनलेस बनाना चाह रहे हैं तो इसके ऊपर लगे हुए ये बोन्स को आप हटा सकते हैं। साथ में अगर कोई वेट लॉस रेसिपी में आप इसको यूज़ करना चाह रहे हैं तो इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा फैट लगी हुई है इसको भी आपने हटा लेना है। तो ये चिकन ब्रेस्ट हमारी बिल्कुल अच्छे से तैयार है। इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। यहाँ पे दो से तीन पानी से आपने इसको अच्छे से धो लेना है। टैप वाटर के नीचे आप इसे अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद एक पेपर टॉवल से इसको मैं सूखा कर ले रही हूँ। और आप जो भी कोई डिश बनाना चाहते हैं तो इस ब्रेस्ट के साथ आप बना सकते हैं। आपकी डिश बहुत ही ज़्यादा जूसी और सॉफ्ट बन के तैयार होगी। चिकन आपका बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगा। शुरुआत में दिखाई गई सारी चिकन ब्रेस्ट की रेसिपीज़ मैंने अपने चैनल पे अपलोड की हुई है। आप चाहे तो उन्हें भी देख सकते हैं, उनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। पर्टिकुलर इस वाले पीस से मैंने ये फ्राइड चिकन बनाया हुआ था, जिसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड की हुई है, उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आइंदा से कभी भी आप चिकन ब्रेस्ट के साथ कोई भी रेसिपी बनाना चाहें तो सबसे पहले उसे इस तरीके से धो लें और इसके बाद ही कोई भी रेसिपी आप इससे बनाएं। तो ये ट्रिक आपको अगर ज़रा भी हेल्पफुल लगी होंगी तो इसे लाइक करें और अगर आप नॉनवेज खाने के शौकीन हैं तो ऐसे नई नई रेसिपीज़ और उनसे जुड़ी छोटी मोटी टिप्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।